नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली इस टाइम पर जो है Reasoning की क्लास इस समय चल रही है, तो टाइमिंग याद रखिए मॉर्निंग सेवन ए एम, ठीक है, सुबह सात बजे डेली यहाँ पर आपकी जो Reasoning की क्लास चलती है। दोपहर में एक बजे जीके की क्लास चल रही है, ठीक है, शाम को आठ बजे क्लास चलती है। बहुत सारी जो क्लासें आपके यहाँ पर चल रही हैं, तो टाइमिंग से जो आप लोग क्लास में जुड़ा करिए। जितने लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं सभी का स्वागत है, welcome है। अगर आप लोग को Free PDF चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram ग्रुप से जो है ज़रूर जुड़ जाएं, जिससे आप लोग को पीडीएफ जो है आपको वहाँ पर मिलता रहे। Instagram पे जो है फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी जो है इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो है मैं ला करके देता रहता हूँ, तो एटलीस्ट जो है Instagram पे जो है जरूर फॉलो कर लीजिएगा। बहुत सारी जो चीज़ें हैं मैंने आपको बताया है। अनअकैडमी पे मेरी क्लासेज जो चलती है मॉर्निंग में दस बजे चलती है, बारह बजे चलती है, दो तीन दो तीन से चार क्लासेस इस समय जो आपकी चल रही है, तो आप लोग यहाँ भी मेरी क्लासेस ले सकते हैं। सिंपली आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, मुझे वहाँ पे जो है फॉलो कर लेना है। ये हमारा इनवाइट कोड है Dear Guruji, इस कोड का यूज करके आप लोग जो है अनअकैडमी प्लस पर जुड़ सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो बेनिफिट्स हैं, अगर आप लोग प्लस पे जुड़ना चाहते हैं तो आपको मिल सकता है, अभी एक ऑफर भी चल रहा है। इसके अलावा आपके बैच कोर्सेज हो गए, लेखपाल का देखिए क्रैश कोर्स हो गया, बहुत सारी जो चीज़ें आपके यहाँ पर ऑलरेडी चल रही हैं। तो आप लोग मेरा जो कोड है Dear Guruji, इस कोड का यूज करके आप लोग अनअकैडमी प्लस पर जुड़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करें क्लास को। I know morning का टाइम है, बहुत कम लोग जुड़ते हैं क्लास में, बट ठीक है, धीरे धीरे शेयर कर दीजिएगा। जो लोग क्लास में नहीं जुड़ पा रहे हैं वो लोग भी जो है क्लास में जुड़ पाएंगे और उस क्लास का जो फ़ायदा है उठा पाएंगे। चलिए स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो आज का जो पहला प्रश्न देखिए आपके सामने यहाँ पर ये रहा, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे। पूछा गया भाई डॉक्टर का संबंध अगर आपका स्टेथे स्टेथोस्कोप से है तो मूर्तिकार का संबंध बताइए किससे हो जाएगा। चलिए भाई, भाई जैसे डॉक्टर का जो औजार हो सकता, औजार ही तो कहेंगे यहाँ पर इस क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो औजार ही कहेंगे। तो इस पर भाई डॉक्टर का औजार स्टेथोस्कोप होता है, जो अपने गले में लटकाया रहता है ना स्टेथोस्कोप, जिससे वो आपके हृदय की धड़कनों को जो सुनता है। तो यहाँ पर क्या होगा, मूर्तिकार का जो औजार होता है वो आपका क्या होता है, छेनी होता है। क्या होता है भाई आपका, छेनी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाई, पढ़ना का संबंध अगर आपका ज्ञान से है तो आपको बताना है कार्य का संबंध किससे हो जाएगा। चलिए इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे भाई, पढ़ना का संबंध अगर आपका जो है कार्य ज्ञान से है, भाई पढ़ने से हमको ज्ञान मिलता है तो कार्य से हमको क्या मिलता है भाई, कार्य से हमको अनुभव मिलता है, ऑब्वियस सी बात है। तो जितने लोग यहाँ पर अनुभव जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी वाला साथियों, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया कि राइटर का राइट का संबंध अगर आपका J E V G R से है तो रॉन्ग का संबंध तय किससे होगा। बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे और इस प्रश्न का जवाब जो है देने का प्रयास करेंगे सभी लोग यहाँ पर जितने लोग जो है जुड़े हुए हैं। आवाज़ धीमी आ रही है आप सभी को, I don't know कि आवाज़ कैसी आ रही है, आप लोग जो है बताते हुए चलेंगे। देखिए W R I T E दिया गया है, ठीक है, W R I T E दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए डब्लू से आपका यहाँ पर जे हो रहा है, नहीं डब्लू से जे में कोई मतलब वो नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर देखिए ध्यान से इस क्वेश्चन को, डब्लू आर आई टी ई। अगर ई का मतलब अगर आपका पाँच होता है, डब्बी इसका बीस होता है, आई का मतलब नौ होता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आर के बारे में तो अट्ठारह होता है, डब्लू का मतलब तेईस होता है। अब इससे क्या होगा, अगर हम लाके यहाँ पर इसका भी कोड लिख लेंगे अभी क्लियर हो जाएगा। जे है, ई है, वी है, जी है और आपका आर है। कोड लिखो भाई दस, उसके बाद यहाँ पर पाँच, फिर यहाँ पर बाईस, उसके बाद यहाँ पर देखिए सात और यहाँ पर अट्ठारह। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखिएगा, तेईस से आपका यहाँ पर जे की बात करते हैं तो माइनस तेरह हुआ है, माइनस तेरह हुआ है ना। उसी तरह अट्ठारह से अगर हम पाँच पे आते हैं तो भाई माइनस तेरह फिर से हुआ है। सब में नौ से अगर बाईस की बात करते हैं तो नौ में पीछे अगर तेरह जाओगे तो ध्यान से देखिएगा, नौ में पीछे जाने का मतलब क्या है, पहले इसको नौ को ऐड कर लो, क्योंकि छब्बीस के बाद नौ आया ना, तो छब्बीस नौ कितना होता है भाई, छब्बीस प्लस नौ कितना होता है भाई, पैंतीस होता है। और पैंतीस में से तेरह घटा देंगे तो ऑब्वियस सी बात है देखिए बाईस आ जाएगा। इसी तरह बीस में से तेरह पीछे जाएंगे सात आएगा, तो सब में माइनस तेरह माइनस तेरह यही किया गया है। बस आप लोग को ये चीज़ जो है ध्यान रखना है। तो रॉन्ग में भी माइनस तेरह करते हुए चले जाएंगे तो डब्लू है तो डब्लू से आपका ऑब्वियस सी बात है पहले तो जे ही होगा, तो पहला वर्ड आपका जे आ गया। आर मतलब अट्ठारह है, अट्ठारह में तेरह घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा, यानी कि ई हो जाएगा। क्लियर है। ओ मतलब पंद्रह में से तेरह घटाएंगे दो आ जाएगा, दो का कोड क्या होता है, बी होता है। उसी तरह आपका एन मतलब चौदह में से तेरह घटाएंगे तो एक आएगा, और एक का कोड क्या होता है भाई, ए होता है। और लास्ट में जी है सेवन, सात में से फिर से देखो यहाँ पर देखिए नौ में से तेरह घटाया था तो बाईस आया था, सात में से तेरह घटाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है दो पीछे और चलाएंगे यानी कि बीस, बीस का कोड क्या होता है, टी होता है। तो यहाँ पर J B J E B A T आ जाएगा। क्लियर है, J E B A T option number जितने लोगों ने यहाँ पर ए जवाब दिया साथियों वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है, चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन पूछा गया भाई, क्वेश्चन नंबर चार है, फसल, जड़, तना, बीज और फूल, आपको इनको सार्थक क्रम में बिठाते हुए चलना है। बढ़िया क्वेश्चन है और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे भाई। सार्थक क्रम में देखिए कैसे बैठेगा ये, फसल, जड़, तना, बीज और फूल दिया गया है, यही तो है ना भाई आपका। तो यहाँ पर देखिए ऑब्वियस सी बात है आपका सबसे पहले बीज हम लोग बोलते हैं, यानी कि चार नंबर से स्टार्ट करेंगे। बीज के बाद आपका क्या आता है भाई, जड़, बीज से जड़ उत्पन्न होता है तो दो हो जाएगा। उसके बाद हमारा हम लोग आते हैं भाई तने के ऊपर, तने के बाद आपका क्या आता है भाई, आपका फूल बनता है, फूल से आपका जो है फल मिलता है, आप सभी को फसल मिलती है। तो जितने लोग यहाँ पर देखिए चार दो तीन पाँच एक, किसमें आ रहा है भाई, ऑप्शन नंबर देखिए सी में आ रहा है, तो सी वाला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, चार दो तीन पाँच एक यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि मेंढक, गरुड़, टिड्डा, सांप और घास, इनको भी जो है सार्थक क्रम में बिठाते हुए चलना है। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं। बढ़िया प्रश्न है, बढ़िया क्वेश्चन है, और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा भाई। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा।
देखिए धीरे धीरे यहाँ पर देखिए आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हुए देखो मेंढक, गरुड़, टिड्डा, सांप, घास, तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, देखो बस इसको जो है सार्थक क्रम में बिठाएंगे तो सबसे पहले आपका घास आएगा भाई। घास, घास को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। सबसे जो घास कुछ नहीं खाता ना, घास को कौन खाता है? टिड्डा खाता है, यानी कि टिड्डा तीन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मेंढक आ जाएगा, मेंढक के बाद आपका जो है सांप आ जाएगा, और सांप के बाद जो है आपका क्या आ जाएगा? गरुड़ आ जाएगा। ठीक है भाई, ऑब्वियस सी बात है, घास टिड्डा खाता है, टिड्डा को मेंढक खाता है, मेंढक को सांप खाता है, सांप को गरुड़ खाता है। तो उसी क्रम में बिठाना था, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी वाला दिया गया पाँच तीन एक चार दो वाला, ये यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखेंगे और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलेंगे। निम्नलिखित में से आपको बताना है कौन सा चित्र अंग्रेजी अध्यापकों, लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापकों और अप्रिय अध्यापकों के बीच सही संबंध को दर्शाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देने का प्रयास करेंगे। भाई देखिए कौन सा चित्र जो है अंग्रेजी अध्यापक, तो ऑब्वियस सी बात है भाई अंग्रेजी अध्यापक चाहिए और आपके लोकप्रिय चाहिए। तो जो अंग्रेजी अध्यापक होंगे वो लोकप्रिय उसके अंदर आ जाएंगे भाई, जितने भी लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक होंगे ये सारे के सारे अंग्रेजी अध्यापक तो हैं ही। तो ये आपका हो गया बाहर वाला अंग्रेजी अध्यापक, अंदर वाला हो गया लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक। और अप्रिय अध्यापक जो है आपके क्या हो सकते हैं भाई, अप्रिय अध्यापक जो आपके अंग्रेजी वाले भी हो सकते हैं और अंग्रेजी वाले नहीं भी हो सकते हैं। तो हमने जो है इस तरीके से बना दिया। तो इस तरीके का फिगर देखिए किसमें आ रहा है, देखिए बी वाले ऑप्शन में आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जितने लोगों ने बी जवाब दिया है साथियों वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जितने भी साथियों ने बी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से, भाई मुझे पता है कि आप ही आधे लोग कहेंगे सर क्लियर नहीं दिख रहा है, तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लो, क्लियर दिखेगा, बिल्कुल साफ दिखेगा। बट इस क्वेश्चन को ध्यान से एक बार समझ लो और यहाँ इस तरह के क्वेश्चन अब आपके पेपर में बनने लगे हैं। ठीक है, ये पहले आपके सिर्फ बैंक में आते थे बट अब यहाँ पर जो है बनने लगे हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको ये कुछ निर्देश दिए गए, फाइंड अ गुड होम बराबर ये दिया गया, चैरिटी बिगिंस एट होम बराबर ये दिया गया है, फाइंड गुड ये सब दिया गया है। तो आपको जेड ई का कोड चाहिए, ध्यान समझो, वीडियो क्वालिटी बढ़ाओ साफ दिखेगा, मैं सही सही बता रहा हूँ। जेड ई देखो कहाँ पर है, जेड ई देखो यहाँ पर जेड ई है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा जेड ई यहाँ पर दिख रहा है आप सभी को ना, यहाँ पर जेड ई है, इसको मार्क कर देता हूँ, ये जेड ई है और कहीं जेड ई है ध्यान से देखो, और जेड ई और यहाँ पर जेड ई, यहाँ पर जेड ई नहीं है। अब जेड ई के साथ देखो क्या है भाई, सी ओ है, ई के है, के यू है, सी ओ है, ई के है और के यू है। तो यहाँ पर एक एक चीज़ हटाते चलेंगे। जैसे सी ओ देखो, पहले अगर सी ओ को हटाना होगा, सी ओ यहाँ पर है और सी ओ देखो यहाँ पर है, तो इसमें सी ओ, इसमें सी ओ कट गया, यानी कि इस वाले में सी ओ कटा है, इस वाले में सी ओ कटा है। तो देखिए I store at station find a good home, तो यहाँ पर ए और ए कट जाएगा, यानी कि सी ओ का मतलब ए हो गया। क्लियर है। उसी तरह अब हमें ई के को हटाना है, ई के को हटाएंगे, ई के देखो यहाँ पर है, दूसरे वाले में ई के है ना, तो ई के यहाँ पर है, तो ई के यहाँ से कट गया, और यहाँ पर देखो charity begins at home, store at station, तो एट और एट कट गया, ठीक है, तो ई के भी हमारा ख़त्म हो गया। के यू पे फोकस करो, के यू यहाँ पर है, के यू यहाँ पर है, तो के यू के you cut गया। इन दोनों में देखो ध्यान से, फाइंड गुड चैरिटी स्टोर और स्टोर स्टेशन, तो स्टोर और स्टोर कट जाएगा आपके यहाँ पर, तो स्टोर के यू भी कट गया। अब यहाँ पर सिर्फ जडी भाई साहब बचे, यहाँ पर स्टेशन बचा, तो जडी का कोड क्या हो जाएगा आपका, स्टेशन हो जाएगा। क्लियर है, जडी का कोड क्या हो गया साथी आपका, स्टेशन हो गया। तो इस तरीके से देखिए कितना देखन में कितना बड़ा क्वेश्चन लग रहा था, लेकिन देखिए कितनी आसानी से सॉल्व हो गया। ठीक है, समझ में आ गया सर, क्लियर हो गया। अब देखिए यहीं से हमारा हर चीज़ क्लियर हो गया है। ई के का मतलब देखिए हमने निकाला था ई के, ई के यहाँ पे कटा था, ई के का मतलब एट था। अभी इसी से रिलेटेड और भी क्वेश्चन यहाँ पर देखिए पूछे गए हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है, स्टोर के लिए किस कोड का यूज हुआ है। स्टोर के लिए अभी मैंने निकाला था, देखो स्टोर यहाँ पर है और स्टोर आपका यहाँ पर है, इन दोनों में कॉमन क्या था भाई, इन दोनों में कॉमन क्या था अभी मैंने आपको बताया था। इन दोनों में ध्यान से देखेंगे तो आपका के you common है, के you common है, तो यहाँ पर स्टोर के लिए क्या हो जाएगा, के यू हो जाएगा। अभी जस्ट आपका हल किया गया है कैसे लगाना है। उसी तरह एक और क्वेश्चन देखिए इसी का है कि भाई ई के, अभी मैंने आपको बताया था ई के यहाँ पर है, ई के यहाँ पर है, ई के के लिए किसका प्रयोग किया गया भाई आपका, यहाँ पर देखिए एट और एट शब्द का प्रयोग किया गया, तो यहाँ पर एट वाला ऑप्शन जो दिया गया है करेक्ट हो जाएगा। देखने में बड़ा क्वेश्चन लगता है, लेकिन अगर आप लोग एक बार लगाना सॉल्व करना सीख जाओ तो क्वेश्चन जो है काफ़ी आसान होता है, काफ़ी ईजी होता है। तो जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया था बी वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इन प्रश्नों को जो है सॉल्व करते हुए चलना था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। बढ़िया क्वेश्चन है, बढ़िया प्रश्न है, ध्यान से देखिए। एक व्यक्ति का मुख जो है पूर्व की ओर है, ठीक है, एक व्यक्ति का मुख जो है किधर है भाई, पूर्व की ओर है, और वह फिर बाएं घूमता है, फिर दस किलोमीटर चलता है, फिर दाएं घूमता है, फिर पाँच किलोमीटर चलता है। तो जैसे जैसे चल रहा है ऐसे ऐसे हम लोग जो है इस प्रश्न को सॉल्व करते हुए जो है चलेंगे। देखिए देखते कितने लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर देखिए बारह दिया गया है, बीच में कुछ क्वेश्चन छूट गए, कौन सा छूटा भाई, अच्छा इसी का एक क्वेश्चन और छूट गया था, फाइंड गुड फूड वाला। तो चलिए इसको स्क्रीनशॉट ले लो, इसका जवाब आप लोग कमेंट करके देना, कर ले जाओगे, बहुत सिंपल है भाई। फाइंड का निकाल लेना, गुड का निकाल लेना और आप लोग फूड का निकाल लीजिएगा, ठीक है। और एक और क्वेश्चन शायद इसी का और था, ये वाला, चैरिटी के लिए किसका प्रयोग होगा। तो चैरिटी के लिए अभी देखिए आपको पीछे बताया गया यानी वाला होगा, फिर दिखा देता हूँ भाई। चैरिटी के लिए चाहिए ना, चैरिटी यहाँ पर है और चैरिटी कहाँ पर है भाई, चैरिटी यहाँ पर है। इन दोनों में कॉमन क्या है भाई, इन दोनों में देखिए एन ए और एन ए कॉमन है, तो चैरिटी के लिए कोड क्या हो जाएगा आपका, एन ए वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। एक व्यक्ति का मुख जो है पूर्व की ओर है, बारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा। एक व्यक्ति का मुख जो है किधर है भाई, पूर्व की ओर दिया गया है और वो फिर बाएं घूमता है। समझिए, देखते हैं किसने कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। भाई मान लेते हैं एक व्यक्ति जो है यहाँ पर है, पूर्व की ओर है। अगर कोई व्यक्ति पूर्व देख रहा है, देखो ये आपका होता है, ये आपका होता है पूरब, ये होता है आपका पश्चिम और ऊपर दोस्तों आपका क्या होता है, दक्षिण होता है, उत्तर होता है और नीचे आपका क्या होता है, दक्षिण होता है। अब यहाँ पर अगर पूछा, अगर किसी व्यक्ति का मुख पूर्व की ओर है और वहाँ से वो जो है बाएँ घूमता है, यानी कि ये इधर देख रहा है और इस इधर देखने का बाएँ यानी कि ऊपर की ओर मुड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, व्यक्ति अगर यहाँ पर है तो बाएँ घूमने का मतलब ये इधर चला जाएगा और कितना जाता है भाई, दस किलोमीटर चलता है। फिर वो दाएँ घूम जाता है, दाएँ घूमा कितना चला गया, पाँच चला गया। फिर करा फिर पाँच किलोमीटर दक्षिण की ओर जाता है, यानी कि ये पाँच किलोमीटर क्या है आपका, दक्षिण की ओर आ गया। फिर वहाँ से पाँच किलोमीटर पश्चिम की ओर चला गया, पाँच किलोमीटर कहाँ आ गया, पश्चिम की ओर आ गया। तो मूल स्थान से देखो, मूल स्थान ये था, तो ये इसके बीच की दूरी नहीं पूछा गया, इसके बीच का दिशा पूछा गया है कि मूल स्थान से किस दिशा में है। तो मूल स्थान से ऊपर, ऊपर कौन सा होता है भाई, उत्तर दिशा होता है। तो मूल स्थान से उत्तर दिशा में है, उत्तर दिशा की ओर है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया साथियों, यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया सर ये क्वेश्चन आ गया तो यार एक एक लाइक जो है करते हुए चलिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ जो है शेयर करना जो है बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या पूछा गया है, दिए गए संबंधों के आधार पर कौन सा निश्चित रूप से सत्य है। सत्य वचन यहाँ पर बताइए कौन सा है, ध्यान से देखिएगा। संबंध यहाँ पर शायद कट गया है, क्वेश्चन ही पूरा कट गया है। दिए गए विकल्पों में से कोई भी, चलो ये क्वेश्चन जो है कट गया, मैं बाद में करवा दूंगा, परेशान मत होइए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन, एज वाला क्वेश्चन है, एज रिलेशन का क्वेश्चन है। पिता अपने पुत्र से कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे मैं तुम्हारी उम्र का था। पिता जो है अपने पुत्र से कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे तो मैं तुम्हारी उम्र का था। यदि पिता की उम्र अब छत्तीस वर्ष है तो पाँच साल पहले पुत्र की उम्र क्या थी। देखो ध्यान से भाई, अगर पिता की उम्र जो है अभी छत्तीस वर्ष है तो अगर कह यहाँ पर इस लाइन को ध्यान समझो कि पिता अपने पुत्र से कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे तब मैं तुम्हारी उम्र का था, यानी कि मान लेते हैं कि पुत्र की वर्तमान एज कितनी है, यक्स है। ठीक है, तो पुत्र के पैदा होने पर जो पिता की एज रही होगी यक्स वर्ष रही होगी, यानी कि ये पुत्र जो है अपने पिता से यक्स वर्ष बड़ा है। अभी वर्तमान में देखा जाए तो एक्स वर्ष बड़ा है कि नहीं बड़ा है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, अब इसी से यहाँ पर क्वेश्चन लग जाएगा कि इस, देखो ध्यान से इस क्वेश्चन को बहुत सिंपली लॉजिक समझिए। आप ऐसे समझो कि भाई पिता अपने पुत्र से कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे तब मैं तुम्हारी उम्र का था, यानी कि जैसे मान लो कि जब वो पैदा हुआ था वो उसकी उम्र का था, पिता अपने पुत्र से कहता है, ठीक है, जब तुम पैदा हुए थे तब मैं तुम्हारी उम्र का था, यानी कि जो अभी की एज है उसकी, तब की बात करो ना। मान लेते हैं अगर पुत्र यक्स वर्ष का है, अगर पुत्र यक्स वर्ष का है तो पिता जब, मतलब जब ये पुत्र पैदा हुआ था तब उसके पिता की एज एक्स थी, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो भी पिता की वर्तमान आयु छत्तीस आ जाएगी, नहीं आ जाएगी।
बिल्कुल ये लॉजिक समझिए, एक बार अपना आप खुद से लॉजिक एक लगा लीजिएगा, आप, आपका जो है ये, ये चीज़ जो है क्लियर हो जाएगा। यानी कि पुत्र की वर्तमान आयु और पिता और पुत्र की आयु में जो डिफरेंस आएगा, उनका जो योग है आपका कितना होगा, थर्टी। जो आपकी पिता, पिता की एज दी है छत्तीस, तो यहाँ पर दो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका यहाँ पर छत्तीस है, तो एक्स का मान कितना आ गया आपका यहाँ पर अट्ठारह आ गया। अगर एक्स का मान देखिए अट्ठारह आ गया तो आपसे पूछा गया कि यक्स का मान आ गया, यानी कि पुत्र की एज जो है अभी आ गई, पुत्र की एज अभी कितनी आ गई, अट्ठारह आ गई, तो पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की एज कितनी हो जाएगी, तो अट्ठारह में से पाँच घटा दीजिए तो आपका तेरह वर्ष यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ये इस तरीके से करना है। देखो कितना सिंपल लॉजिक से ये क्वेश्चन लग गया, ठीक है, बस यही समझना था। ये एक्स प्लस एक्स बराबर छत्तीस वाला लॉजिक अगर समझ में आ गया तो एक लाइक करो यार, नहीं समझ में आया तो एक बार थोड़ा सा सोचो, दिमाग लगाओ भाई। अगर पुत्र की वर्तमान आयु एक्स है तो जब पुत्र का पैदा हुआ था तो उसके पिता की एज जो है एक्स रही होगी, यानी कि दोनों बराबर है। अब भाई अगर पिता अपने पुत्र से एक्स वर्ष बड़ा है, यानी कि पिता और पुत्र में अंतर कितने का है भाई, एक्स का ही तो अंतर है, तो पुत्र की जो वर्तमान आयु है और पिता और पुत्र की जो आयु में अंतर यानी कि जो एक्स है वो पिता की वर्तमान आयु के बराबर होगा। ये लॉजिक यहाँ पर जो है लगा हुआ है। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर जो है तेरह यहाँ पर जो है आंसर आ जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? बढ़िया क्वेश्चन था यार, ये मज़ेदार क्वेश्चन था। ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाते हैं तो एकदम धमाल मचा करके आपको आना है, ठीक है। तो आज की क्लास जो आप सभी को कैसी लगी, I know बहुत छोटी क्लास है, बट हाँ क्लास लेते रहिए, आपको इस तरह की क्लासेज जो है देखने को मिलती रहेंगी। बट वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलो, जिससे आप लोग जो है और ज़्यादा लोग जो है क्लास में जुड़ सकें, ठीक है। अगली क्लास जो है दोपहर में बारह बजे चलेगी, एक बजे चलेगी, तो उसके लिए बिल्कुल तैयार रहिएगा। अनअकैडमी में मेरी क्लास चलती है, वहाँ पर भी उसको देखने का प्रयास जरूर कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद आप सभी का इस क्लास में जुड़ने के लिए।